जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आइए सुनते हैं goga navmi vrat katha, पूजन विधि एवं महत्व। वाल्मीकि समाज में अपने आराध्य देव वीर गोगा देव जी महाराज का जन्मोत्सव गोगा नवमी के रूप में परंपरागत श्रद्धा, भक्ति और उत्साह उमंग के साथ हर्षोल्लास पूर्वक मनाया जाता है। गोगा नवमी का त्योहार कई राज्यों में मनाया जाता है। यह त्योहार मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के अलावा राजस्थान में खास तौर पर मनाया जाता है, क्योंकि यह पर्व राजस्थान का लोक पर्व है। इसे गुग्गा नवमी भी कहा जाता है। इस वर्ष भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि 8 या 9 सितंबर को आ रही है। यह तिथि गोगा नवमी के नाम से प्रसिद्ध है। इस दिन गोगा देव श्री जाहरवीर का जन्मोत्सव बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन नागों की पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि गोगा देव की पूजा करने से सांपों से रक्षा होती है। गोगा देव की पूजा श्रावणी पूर्णिमा से आरंभ हो जाती है तथा यह पूजा पाठ 9 दिनों तक चलता है, यानी नवमी तिथि तक गोगा देव का पूजन किया जाता है, इसलिए इसे गोगा नवमी कहते हैं। गोगा देव महाराज से संबंधित एक किंवदंती के अनुसार गोगा देव का जन्म नाथ संप्रदाय के योगी गोरखनाथ के आशीर्वाद से हुआ था। योगी गोरखनाथ ने ही इनकी माता बाछल को प्रसाद रूप में अभिमंत्रित गुग्गल दिया था, जिसके प्रभाव से महारानी बाछल से गोगा देव जाहरवीर का जन्म हुआ। यह पर्व बहुत ही श्रद्धा और विश्वास के साथ मनाया जाता है। इस अवसर पर बाबा जाहरवीर गोगा जी के भक्त अपने घरों में इष्ट देव की वेदी बनाकर अखंड ज्योति जागरण कराते हैं तथा गोगा देव जी की शौर्य गाथा एवं जन्म कथा सुनाते हैं। इस प्रथा को जाहरवीर का ज्योत कथा जागरण कहा जाता है। कई स्थानों पर इस दिन मेले लगते हैं व शोभा यात्राएं निकाली जाती हैं। निशानों का यह कारवां कई शहरों में पूरी रात निकलता है। इस दिन भक्त अपने घरों में जाहरवीर पूजा और हवन करके उन्हें खीर तथा मालपुआ का भोग लगाते हैं।
भाद्रपद कृष्ण नवमी के दिन सुबह जल्दी उठकर रोजमर्रा के कामों से निवृत्त होकर खाना आदि बना लें। भोग के लिए खीर, चूरमा, गुलगुले आदि बना लें। जब महिलाएं वीर गोगा जी की मिट्टी की बनाई मूर्ति लेकर आती हैं, तब इनकी पूजा होती है। मूर्ति आने पर रोली चावल से तिलक लगाकर बने हुए प्रसाद का भोग लगाएं। कई स्थानों पर तो गोगा देव की घोड़े पर चढ़ी हुई वीर मूर्ति होती है, जिसका पूजन किया जाता है। गोगा जी के घोड़े के आगे दाल रखी जाती है। ऐसा माना जाता है कि रक्षाबंधन के दिन बहनें अपने भाइयों को जो रक्षा सूत्र राखी बांधती हैं, वह गोगा नवमी के दिन खोलकर गोगा देव जी को चढ़ाई जाती है। इस दिन गोगा जी का प्रिय भजन गाया जाता है। इस तरह के कई भजन और गीत गाकर गोगा देव का गुणगान किया जाता है। कई स्थानों पर हर वर्ष जन्माष्टमी और गोगा नवमी पर जाटी, जिसे राजस्थान में खेजड़ी नाम से जाना जाता है, और गोगा के पौधे की पूजा की जाती है। पूजा किए गए पौधों को विधि विधान से जल में प्रवाहित किया जाता है। गोगा नवमी के संबंध में यह मान्यता है कि पूजा स्थल की मिट्टी को घर में रखने से सर्प भय नहीं रहता है। ऐसा माना जाता है कि वीर गोगा देव अपने भक्तों की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। भाद्रपद कृष्ण नवमी को मनाया जाने वाला गोगा नवमी का त्योहार काफी प्रसिद्ध है। भाद्रपद माह की कृष्ण पक्ष नवमी को गोगा नवमी मनाई जाती है। इस दिन को कुम्हार लोग काली मिट्टी की प्रतिमा वीर पुरुष के रूप में बनाते हैं। इस प्रतिमा को गृहस्थ लोग गोगा नवमी के दिन घर ले जाकर उसकी पूजा करते हैं और प्राचीन कथाओं के अनुसार गोगा जी महाराज को सांपों के देवता के रूप में पूजा जाता है। गोगा जी महाराज गुरु गोरखनाथ जी के शिष्य थे और इन्हें राजस्थान के छह सिद्धों में से प्रथम माना जाता है। कहा जाता है कि गोगा देव का जन्म गुरु गोरखनाथ जी के आशीर्वाद से हुआ था। गोरखनाथ जी ने गोगा देव की माता बाछल को प्रसाद के रूप में एक गुगल दिया था, जिससे गोगा जी का जन्म हुआ था।
गोगा नवमी के दिन लोग अपने देवता गोगा जी की पूजा करते हैं और भजन कीर्तन करते हैं। गोगा नवमी त्योहार प्रमुख रूप से राजस्थान में मनाया जाता है। इसके अलावा छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और जहां भी राजस्थान के लोग रहते हैं वहां मनाया जाता है। आइए सुनते हैं गोगा नवमी की कथा। राजस्थान के वीर महापुरुष गोगा जी महाराज का जन्म गुरु गोरखनाथ जी के आशीर्वाद से हुआ था। गोगा देव जी की माँ बाछल देवी निसंतान थी। उन्होंने संतान प्राप्ति के लिए कई यत्न किए, परंतु सभी यत्न करने के पश्चात भी संतान सुख नहीं मिला। एक बार की बात है, गुरु गोरखनाथ जी महाराज गोगामेड़ी में टीले पर तपस्या कर रहे थे। बाछल देवी उनकी शरण में गई। तब गुरु गोरखनाथ जी ने बाछल देवी को पुत्र प्राप्ति का वरदान दिया और साथ में एक गुगल नामक फल प्रसाद के रूप में दिया। प्रसाद खाकर बाछल देवी गर्भवती हो गई और भाद्रपद माह की कृष्ण पक्ष की नवमी को गोगा जी महाराज का जन्म हुआ। गूगल फल के नाम से इनका नाम गोगा जी पड़ा। चौहान वंश के राजा पृथ्वीराज के पश्चात गोगा जी महाराज पराक्रमी वीर और ख्याति प्राप्त राजा थे। गोगा जी महाराज का राज्य सतलुज से हरियाणा तक फैला हुआ था। विद्वानों के अनुसार गोगा जी महाराज का जीवन शौर्य, पराक्रम और उच्च जीवन आदर्शों का प्रतीक माना जाता है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।